सब्सक्राइब करें Science with VMS channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैथ्स के सुपर वीडियोस।
तो चलिए अब देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 45 क्या कहता है। X square plus six a minus a square minus two a minus eight is equal to zero. Sir यहाँ पे प्लस टू ए है सर, प्लस टू ए है, मैंने माइनस लिख दिया है। सीबीएसई 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है, सॉल्व कर देते हैं इसको जल्दी से। X square plus six a minus, देखिए सर ये जो टर्म है इससे हमको दो ऐसे फैक्टर्स निकालने होंगे जिनका सब्सट्रैक्शन या फिर एडिशन इसके बराबर हो, ठीक है। हाँ तो चलिए इसको पहले सॉल्व करते हैं, इससे दो फैक्टर्स निकालते हैं बाहर, a square plus two a minus eight. अब सर माइनस एट का आपको प्राइम फैक्टराइज करना होगा, क्यों सर? क्योंकि उसके अब दो फैक्टर्स निकालने होंगे जिनका सम या एडिशन इसके बराबर, एडिशन या फिर सब्सट्रैक्शन इसके बराबर हो। तो सर एट टू फोर एट होता है, फोर और टू को ही अगर हम देखें फोर माइनस टू टू ही होता है सर, टू आ गया हमारा। तो पुट कर देते हैं डायरेक्ट, क्योंकि अभी तो हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस बना लिए हैं जिससे हम लोग पुट कर सकते हैं direct. A square plus four a minus two a minus eight a, sir four a minus two a plus two a ही तो होगा, होगा कि नहीं? बिल्कुल होगा सर। इसको मिटा देते हैं, देखने में गलत दिक्कत हो रहा है तो। अब देखिए अब क्या है, यहाँ ए है, यहाँ पे भी ए है, तो ए हम लोगों ने कॉमन निकाल लिया। अब ए जब हम लोगों ने कॉमन निकाल लिया तो हमारे पास यहाँ क्या बचा, ए बचा प्लस फोर बचा, कोई दिक्कत नहीं सर। अब देखिए यहाँ पे टू है, ये भी तो फोर इंटू टू है सर, है कि नहीं? और माइनस भी हम माइनस टू कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ क्या बचा, ए प्लस फोर बच गया फिर से अंदर, कोई दिक्कत इसमें, कोई दिक्कत नहीं sir. A plus four, a plus four, a plus four को हम लोगों ने क्या कर दिया, कॉमन ले लिया, ठीक है। अब यहाँ क्या बचा, ए माइनस टू बचा। अब सर हमारे पास दो फैक्टर्स आ चुके हैं जिनका सब्सट्रैक्शन या फिर एडिशन करके हम ये ला सकते हैं, लेकिन सर क्या करें, सब्सट्रैक्शन करें या एडिशन करें, कैसे देखें वो देख लेते हैं एक बार जल्दी से। देखिए ए प्लस फोर है, यहां हमको प्लस सिक्स चाहिए, तो अगर हम यहां माइनस लगा दें तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus two plus four plus six, वही करके देखना है हमको। अब देखिए a plus four minus a plus two, कोई दिक्कत, ये ए कट गया, फोर प्लस टू हमारा सिक्स आ गया। और सर बोलिएगा x है तो यहाँ एक्स स्क्वायर भी तो है, तो दोनों में x लगेगा कि नहीं, दोनों में x लगेगा तो यहाँ भी तो x आ जाएगा, सिक्स एक्स आ जाएगा ना सर। हाँ तो अब हमारा सिक्स एक्स आ चुका है। ये दो टर्म्स हैं, इन दोनों के टर्म्स को आप पुट कर दीजिए। एक्स स्क्वायर क्या है, plus x a plus four क्या है, minus a minus two x. इस x को इधर उधर कहीं पे भी लिखे कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है। हाँ माइनस इसको पूरे को, इस पूरे टर्म को हम लोगों ने फैक्टराइज करके क्या लिखा था बताइए सर, क्या लिखा था एक बार बता दीजिए सर आप लोग, क्या लिखा था हम लोगों ने। ये जो दो टर्म्स आए थे यही तो वो दो टर्म्स थे जिनको हम लोगों ने फैक्टराइज करके इसको हम लोगों ने फैक्टराइज करके निकाला था, है ना। तो इसकी जगह ये भी देख सकते हैं क्या, a plus four into a minus two is equal to zero. तो सर इसका काम खत्म हो गया, इसको मिटा देते हैं। आप लोगों को नहीं मिटाना है, रफ में इसको रहने देना है, ठीक है, ताकि टीचर को पता लगे कि नहीं भाई मेहनत किया है लड़का, ठीक है। अब देखिए यहाँ एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो एक्स हम लोगों ने कॉमन ले लिया, ठीक है। अब यहाँ क्या बचा, एक्स बचा, प्लस बचा, ये ए प्लस फोर बचा। सर कर्ली ब्रैकेट का यूज किया क्योंकि सर बीच में छोटा ब्रैकेट है ना, इसीलिए बस। अब देखिए यहाँ माइनस है तो पहले माइनस कॉमन ले लेते हैं क्योंकि हमको अंदर में प्लस चाहिए, क्योंकि ये टर्म हमारा सही लग रहा है हमको, ठीक है। A minus two, a minus two, देखिए सर इसको हमको ऐसे लिखने का फायदा हुआ, हमको दिख रहा है कि इसके अंदर ये भी है, तो ए माइनस टू हम लोगों ने कॉमन ले लिया, मतलब माइनस ए माइनस टू हम लोगों ने कॉमन ले लिया। अब अंदर क्या बचा, अंदर सर साइन तो चेंज हो जाएगा, माइनस की जगह प्लस हो जाएगा, तो x plus a plus four है ना सर इज इक्वल टू जीरो. कोई दिक्कत इसमें, कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर, क्या ही दिक्कत होगा, सिंपल जो लिखा था गिवन था उसी को आप लिख रहे हैं बार बार, है ना। हाँ कुछ नहीं कर रहे। बाकी यहां देखिए ये टर्म और ये टर्म सेम है, तो x plus a plus four को हम कॉमन ले लेंगे, ठीक है। अब ये और ये तो गायब हो चुका है, बचा ये और ये, तो इन दोनों को भी साथ में लिख दीजिए सर, दूर दूर नहीं रखना, x minus a minus two, ठीक है, हाँ इज इक्वल टू जीरो. कोई दिक्कत इसमें, इसमें कोई दिक्कत नहीं सर। अब दो टर्म्स का मल्टीप्लिकेशन जब भी जीरो होता है तो Quadratic Equation में हम लोगों ने पढ़ा था, Intro wali Video जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जो कि 20 मिनट की वीडियो है, उसमें मैंने सारा सब चीज समझा दिया है टेंथ का। अगर आपको रिवाइज करना है Quadratic Equation को अपना Class 10 का तो जाके देख सकते हैं। तो सर इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन जब भी जीरो होता है तो आइदर और और वाला सिचुएशन आ जाता है हमारे पास, तो either x plus a minus a plus four is equal to zero और x minus a minus two is equal to zero. इसमें कोई दिक्कत नहीं सर। अब ये प्लस में रहेगा माइनस में, x is equal to minus a plus four, ये आ गया आपका first root of this very equation. ये माइनस में रहेगा प्लस में, ये आ गया x is equal to a minus two आपका second root of this very equation. ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 45। चलिए बढ़ते हैं आगे।